Hello friends, welcome to WIT above par. And देखिए TCS के बारे में अगर हम लोग बात करें तो एक मिस्ट्री बन गई है ये कि निफ्टी IT का सबसे बड़ा हैवीवेट स्टॉक इतना ज्यादा गिर चुका है, 25% से ज्यादा का करेक्शन इस स्टॉक में जनवरी से और अभी तक हो चुका है, लेकिन रिकवरी मोड पर ही आने को तैयार नहीं है। गिरावट तो INFOSYS में भी हुई है, विप्रो में भी हुई है, बट पीरियोडिकली जब मार्केट्स के अंदर अपमूव देखने को मिल रहा है तो एक अच्छा खासा वहां पर एक राइज आ जाता है, लेकिन TCS में हर एक लेवल पर एक रेजिस्टेंस फेस होता है और ये वापस से और एक नया लोअर लो लगा देता है। अब सेवनटीन्थ ऑफ जून को एक बड़ा ड्रास्टिक चेंज मार्केट में आया था जब मार्केट्स बहुत जबरदस्त तरीके से गिर गए थे एंड एक गैप डाउन भी हुआ था। और मैक्सिमम जो लार्ज कैप स्टॉक्स हैं आपने देखा होगा 17 जून 2022 को ही उनका नया 52 वीक लो भी लगा है। अब वहां से बहुत सारे स्टॉक्स ने तो एक्चुअली में पुल बैक को अपने रिवर्सल में कन्वर्ट कर दिया है, but now the condition is that कि आने वाली 8 जुलाई को TCS के रिजल्ट है, यानी कि लार्ज कैप कंपनीज में से TCS वो कंपनी होगी जो सबसे पहले रिजल्ट लेके आती है और वो लेके भी आएगी। तो मंडे ट्रेडिंग सेशन वाले दिन यानी कि 8 तारीख को फ्राइडे है, उसके बाद जब मार्केट्स ओपन होंगे 11 तारीख को, क्या कुछ पॉजिटिव असर आपको देखने को मिल सकता है, ये हमें सोचना होगा, देखना होगा। लास्ट रिजल्ट्स में इन्होंने एक हैवी डिविडेंड अनाउंस किया था एंड डिविडेंड का असर जब तक मार्केट पे रहा, यानी कि बहुत मिनिमल टाइम का मैं आपको बता रहा हूं, तब तक इसने अपने लेवल्स को आ, संभाल के रखा 3500, 3600 के आसपास। अदरवाइज उसके बाद में वापस से इसने 3200 रुपीस तक के लो लेवल्स दिखा दिए थे। तो ये जो मिस्ट्री है इसको सॉर्ट आउट कर पाना बहुत मुश्किल है, जबकि अगर आप देखें ऑल ओवर IT sector के लिए इस वक्त जो सिचुएशंस हैं वो काफी फेवरेबल हैं। उसका एक बहुत बड़ा कारण ये भी है कि रुपी की जो वैल्यू है वो लगातार गिरती जा रही है, लगातार वहां पर गिरावट है। 79.30 आज का प्रेजेंट करंट रेट चल रहा है और बहुत जल्दी इसी रफ्तार रही, ऐसी रफ्तार रही तो 83, 84 तक के लेवल्स वहां पर हासिल हो जाएंगे। तो रुपी की वैल्यू जितनी डिप्रिशिएट होती है, एक्सपोर्ट करने वाली कंपनीज को उतना फायदा होता है। एंड IT major जितने भी हैं वो मैक्सिमम एक्सपोर्ट का काम करते हैं यूएस में एंड बाकी अदर सब कॉन्टिनेंट्स में उनका बहुत जबरदस्त बिजनेस होता है, बट एक्सपोर्ट में ही मेनली उनका फोकस रहता है। अब जो रिजल्ट आने वाले हैं, अगर उसका ओवरव्यू आप देखेंगे, ऑनलाइन चेक करेंगे, तो मैक्सिमम जो एनालिस्ट हैं वहां पर 10 से 12% का प्रॉफिटेबिलिटी के अंदर इंक्रीज देखने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कि रिजल्ट में कोई कमी नहीं है, एटलीस्ट इस क्वार्टर तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आने वाले हैं। लेकिन हमें देखना है कि स्टॉक कितना ज्यादा चलता है उस एक्सपेक्टेशन के बेसिस पर। इनफैक्ट जब ये इवेंट होके निकल जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद में कितनी तेजी वहां पर बनती हुई दिखाई देती है। तो फिलहाल मैं टेक्निकल डेटा आपको दिखा रहा हूं यहां पर किस तरीके से पोजीशन है। एंड आज की तारीख में अगर आप देखें फिलहाल 1% की तेजी से ज्यादा यहां पर आपको दिखाई दे रही है, 3249 के ऊपर ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। इसके अलावा अगर हम लोग देखें क्या सिचुएशंस हैं तो सेवनटीन्थ ऑफ जून 2022 का यहां पर भी 52 वीक लो है, तीन हजार।
चौबीस रुपए के आसपास का। और जनवरी 17 जनवरी 2022 इसी साल का 52 वीक हाई है चार हजार तिरालीस रुपए का, 4043। तो आप डिफरेंस देख रहे हैं, ऑलमोस्ट 1000 पॉइंट से ज्यादा का डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है जनवरी से अभी तक। एंड क्लियरली यहां पर आप देख सकते हैं कि 25% की गिरावट है अपने पीक हाई से, फाइन। लेकिन इस वक्त की डिलीवरी परसेंटेज 66% ये एंटिसिपेट कर रही है कि आने वाले टाइम में इसके अंदर एक अपमूव देखा जा सकता है। चलिए मैं अब बात करता हूं चार्ट्स के ऊपर। यहां पर सिचुएशंस देखते हैं किस टाइप की बनती हुई नजर आ रही हैं। ये आप देखिए जनवरी के वो पीक लेवल्स हैं जब इसने ऑल टाइम हाई लगाए थे 4043 के, एंड वहां से ये वो लेवल्स हैं सेवनटीन्थ ऑफ जून अभी हाल ही में जब इसने 52 वीक लो लेवल्स दिखाए थे 3024 के। तो वहां से अगर आप मेजर करेंगे 25.33% की गिरावट है जो एक्चुअली में एक हजार सत्ताईस रुपए की हो जाती है। क्लियर जो पैटर्न ऑब्जर्व हो रहा है वो lower lows and lower high का हो रहा है। अब ऐसे पैटर्न्स के अंदर जब भी एक इंपॉर्टेंट कैंडल की फॉर्मेशन हो जाए, कैंडल कैसी हो, या तो डोजी कैंडल हो इस तरीके की, या फिर एक पॉजिटिव कैंडल की फॉर्मेशन हो जाए, यानी कि बॉटम पर कोई इस टाइप की सॉलिड ग्रीन कैंडल बन जाए, तो वहां पर रिवर्सल आने के चांसेस बन जाते हैं। तो यहां पर डोजी कैंडल की फॉर्मेशन आप ये देखिए, 17 जून की जो कैंडल है वो डोजी कैंडल है, क्लियरली दिखा रही है कि उसके अंदर इतनी तो पावर है कि इस ट्रेंड को रिवर्स कर सकती है, और बहुत ज्यादा ओवर सेलिंग ऑलरेडी इस स्टॉक में हो भी चुकी थी। तो उसके बाद में देखिए ये जो पुल बैक आया उसके बाद में यहां पर एक रेस्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है ये स्टॉक, और ये एक्चुअली में वही लेवल्स हैं जो प्रीवियसली इस डाउन ट्रेंड का लास्ट स्विंग लो था। तो लास्ट स्विंग लो से अगर हम लोग देखें इसी के आसपास ये भी रेस्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है। चांसेस है कि इस बार ये एक पॉजिटिव प्राइस एक्शन बना ले। कब कंफर्म होगा? जब ये इस स्विंग हाई को ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकलेगा, तब यहां पर पॉजिटिव प्राइस एक्शन, अ, डेवलप हो चुका होगा एंड यहां पर, अ, एविडेंट हो जाएगा कि अब यहां से आप बाइंग साइड में पोजीशंस बना सकते हैं। तो अब सवाल आता है कि जिन लोगों के पास में ऑलरेडी हाई लेवल्स पर पोजीशंस हैं वो क्या करें। देखिए मुझे ऐसा लगता है कि एक बहुत अच्छे ट्रेंड के साथ में इसने 4043 तक के लेवल्स हासिल करे थे, लगातार अप ट्रेंड में था। अब अगर ये नीचे की तरफ आ रहा है जिसमें ऑलरेडी इसने 6 महीने से ज्यादा बिता दिए, सेवंथ मंथ चल रहा है इसकी गिरावट को, तो बहुत जल्द और बहुत नजदीक इसका लो होगा अगर इस लो को भी ये ब्रेक करता है। तो ज्यादा आपको घबराने की जरूरत नहीं है। यहां पर हो सकता है इस टाइप का पैटर्न भी डेवलप हो जाए जिसको हम लोग इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर कहते हैं, एंड उसके बाद में एक ब्रेकआउट जैसी सिचुएशन बनती हुई दिखाई दे। तो फिलहाल आपको यहां पर वेट करना है, क्योंकि अगर आप एक हायर लेवल पर फंसे हुए हैं तो जाहिर सी बात है कि आप सेल नहीं करेंगे, नुकसान नहीं बेयर करेंगे, और खासकर ऐसी कंपनीज में नुकसान बेयर करना भी नहीं चाहिए। तो मेरे हिसाब से यहां पर आपको पोजीशन होल्ड करके चलना है। अगर हम लोग बात करें नई नई पोजीशंस बनाने को कि अगर आप कोई एवरेज डाउन करना चाहते हैं तो अभी के सिचुएशन के हिसाब से लगता है कि शायद आपको यहां पर एडिशन कर लेना चाहिए, क्योंकि 3200 पर जिस तरीके से ये आज सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है, मुझे लगता है कि ये इस स्विंग का लो होगा एंड फर्दर यहां से पॉजिटिव प्राइस एक्शन जो डेवलप होगा उसके लिए 3200 के लेवल्स एक बेस फॉर्मेशन का काम कर सकते हैं।
हम अगर एक हैवी मोमेंटम की एक्सपेक्टेशन रखते हैं तो हमें आरएसआई से जरूर कंपेयर करना चाहिए किसी भी स्टॉक को कि वो कहां तक के लेवल दिखा रहा है। तो आरएसआई की बात अगर हम लोग करें तो देखिए इस वक्त के जो लेवल्स हैं वो तकरीबन 46 के आसपास है। जो डाइवर्जेंस के हिसाब से देखें तो कोई खास यहां पर पॉजिटिविटी नहीं है, लेवल्स के हिसाब से भी देखें तो भी यहां पर कोई इंपॉर्टेंट ऐसा ऑब्जर्वेशन नहीं आ रहा है कि जिसकी वजह से एकदम से स्टॉक बहुत पीक पकड़ने वाला है। तो हम लोग ये जरूर कह सकते हैं कि देखिए अगर इसने रिजल्ट से पहले लेवल्स पार नहीं करे, कौन से लेवल्स है इसको भी हम लोग थोड़ा सा एक अच्छी तरीके से मार्क कर लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए ये मेरे पास में जो लेवल्स आ रहे हैं ये लेवल्स हैं थर्टी थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी के, तैंतीस सौ पचास रुपए के लेवल्स अगर डिसाइसिवली रिजल्ट से पहले इसने क्रॉस नहीं करे देन मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये थर्टी थ्री फिफ्टी के जो लेवल्स होंगे ये आने वाले टाइम में भी एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं। रिजल्ट से ठीक पहले जो तेजी आती है उसमें काफी अच्छा मोमेंटम एंड प्राइस एक्शन देखने को मिलता है, बट रिजल्ट आने के बाद यानी कि इवेंट के बाद में वो सारी की सारी तेजी फिजल आउट होती हुई दिखाई देती है। तो पिछले क्वार्टर में और इस क्वार्टर में डिफरेंस क्या है कि यहां पर एक नई प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है और वो है रिसेशन की, ठीक है। एंड रिसेशन अगर आता है ग्लोबल मार्केट्स में तो सबसे बुरा असर उसका IT sector पर पड़ता है। तो इसलिए हो सकता है इस डर की वजह से इस बार रिजल्ट के बाद भी आपको कोई बहुत बड़ा पॉजिटिव प्राइस एक्शन ना देखने को मिले। इसलिए मैं ये समझता हूं कि अगर यहां पर कोई अपमूव मिल रहा हो, अगर आप शॉर्ट टर्म के ट्रेडर हो, तो यहां पर आपको उस प्रॉफिट को बांध के एक बार के लिए निकलना चाहिए। जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए हैं उनके लिए एक अच्छा मौका होगा, डेफिनेटली यहां पर एक पोजीशंस क्रिएट कर सकते हैं। एंड जो लोग ट्रेडर हैं, पोजिशनल ट्रेडर हैं, उन्होंने हाई लेवल्स पर पोजीशंस बना रखी हैं, वो भी एक बार के लिए एवरेज डाउन कर सकते हैं, क्योंकि एक बेस फॉर्मेशन यहां पर होती हुई दिखाई दे रही है थर्टी टू हंड्रेड रुपीज के लेवल के आसपास। ये सिचुएशन आपके सामने डेली चार्ट से आ रही है, प्रिलिमिनरी अगर आप देखना चाहें। इसके बाद मैं एक बार इसी डेली चार्ट को फीबो के हिसाब से भी आपके सामने एक्सप्लेन करना चाहता हूं। फीबो की बात करूंगा तो देखिए मैं आपको फिर एक बार बता दूं कि इस वीकेंड के ऊपर फिबोनाची रिट्रेसमेंट की वीडियो मैं लेके आ रहा हूं। जैसे लास्ट वीकेंड पर हमने ओबीवी कवर किया था, ऑन बैलेंस वॉल्यूम, इस वीकेंड पर हम लोग फिबोनाची रिट्रेसमेंट का जो टूल है इसको समझेंगे डिटेल में, तो देखना मत भूलिएगा वो स्पेशल वीडियो को। यहाँ पे आप देखिए हम लोग जनवरी से बात कर रहे हैं, जनवरी जब इसने 52 वीक हाई लगाए थे और अभी जून में जब इसने 52 वीक लो लगाए, इस पूरे टेन्योर के बीच में ही आपके पास में जो मेजर स्विंग आया है डाउन ट्रेंड में, इसको हम लोग एनालिसिस कर रहे हैं। तो 23.6% के पहले लेवल्स आ रहे हैं जो मेरे पास में बत्तीस सौ साठ रुपए के ऊपर है, फाइन, 3260 के ऊपर है और अभी स्टॉक इसके भी नीचे चल रहा है। तो क्या यहां पर ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सपोर्ट या रेजिस्टेंस था? तो यहां पर देखिए 23.6% के लेवल्स कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम नहीं करते हुए दिखाई दे रहे थे।
एंड एक ही झटके में इसने इसको क्रॉस कर दिया था यहां पर इस कैंडल के ऊपर। प्रीवियसली भी अगर आप देखेंगे तो यहां पर कोई इंपॉर्टेंट ना तो रेजिस्टेंस सपोर्ट था और ना ही यहां पर कोई ऐसा रेजिस्टेंस क्रिएटेड था जिसने इसको होल्ड करवाया हो। बट उससे पहले अगर आप देखेंगे तो एक बार के लिए 23.6% के लेवल सपोर्ट का काम करते हुए जरूर दिखाई दिए थे। यहां पर सिचुएशंस अभी मुझे ऐसा लगता है कि ये कोई इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस नहीं बनेगा क्योंकि इसका जो प्रायर हिस्ट्री है वो कोई इंपॉर्टेंस नहीं दिखा रही है। फर्दर अगर इसको क्रॉस कर देता है डिसाइसिवली 3260 के लेवल्स को, then अगला जो टारगेट है वो 38.2% के आ रहे हैं जो एक्चुअली में 3410 रुपीस के हैं। एंड यही वो टारगेट्स होंगे, यही वो लेवल्स होंगे जिसको क्रॉस करने के बाद में डिसाइसिवली इस स्टॉक में रैली आ सकती है। इस स्टॉक में रैली तभी आएगी जब 3400 के ऊपर सस्टेनेबिलिटी बनेगी। एंड ये मैं क्यों कह पा रहा हूं, क्योंकि मैं अभी आपको दिखाता हूं, देखिए इसका वीकली चार्ट। वीकली चार्ट पर आप देख पाएंगे लगातार कई हफ्तों से यहां पर एक बड़ी गिरावट आपको देखने को मिल रही है। फाइन, उसी चार्ट को हमने स्क्वीज कर दिया और हर एक कैंडल अब एक वीक को रिप्रेजेंट कर रही है। तो यहां पर आप देखिए सिचुएशंस क्या है, मेरे पास में ये वो लेवल्स हैं जो अगर क्रॉस हो जाते हैं then मैं कहूंगा कि यहां पर एक मोमेंटम क्रिएट हो सकता है। एंड ये लेवल प्रिसाइजली अगर हम लोग देखने की कोशिश करें कहां पर है, तो देखिए ये लेवल्स अप्रोक्सीमेटली 3480 के आसपास है। एंड इसीलिए 3400 प्लस के लेवल्स काफी ज्यादा सपोर्टिव होंगे एक बुल रैली के लिए TCS के स्टॉक में। फिलहाल की सिचुएशंस को अगर आप देखें तो इस वीक में यानी कि 17 जून वाले जो डेट थी उसी वीक के अंदर तीन हजार एंड पच्चीस चौबीस रुपए के आसपास सपोर्ट बना के एक अच्छा खासा अप ट्रेंड आया है। यहां पर भी एक उम्मीद है कि पॉजिटिव प्राइस एक्शन बन सकता है अगर ये 3380 के लेवल्स को डिसाइसिवली क्रॉस कर दे। तो अभी यहां पर भी वॉचफुल रखनी है सिचुएशंस को। अगर एक शॉर्ट टर्म के ट्रेडर हैं तो यहां पर बाइंग साइड में तभी पोजीशंस बनेंगी जब ये 3380 को क्रॉस कर देगा एंड उस कंडीशन में अप्रोक्सीमेटली 3485 तक के टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। ये जो रेजिस्टेंस लाइन है ऊपर, तो शॉर्ट टर्म के ट्रेडर्स के लिए काफी अच्छा मौका रहेगा। 3380 को क्रॉस करने के बाद में शॉर्ट ट्रेड वो डेफिनेटली यहां पर, अ, कैरी ऑन कर सकते हैं इस सिचुएशन के हिसाब से जो यहां पर आती हुई दिखाई दे रही है। अब देखिए फाइनली लास्ट में एक और ऑब्जर्वेशन मैं यहां पर जो आपको दिखा रहा हूं उसको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसे हमने डेली चार्ट्स पर देखा था कि एक गिरावट हुई थी 4000 के लेवल से 3024 के लेवल पर, तो हमें नीचे एक डोजी कैंडल मिल गई थी और उस डोजी कैंडल ने एक बहुत अच्छा पुल बैक भी दिखा दिया था उसके बाद में। लेकिन यहां पर अगर आप देखें इन हाई लेवल से इस लो लेवल तक, तो लो बेस पॉइंट पर जो कैंडल है वो क्वाइट नेगेटिव है। तो ये एक नेगेटिव पॉइंट है कि यहां पर इस कैंडल का पॉजिटिव होना जरूरी है, क्योंकि प्राइस एक्शन ये कहता है कि अगर कोई ट्रेंड रिवर्स होना है तो उसके लिए कोई पॉजिटिव कैंडल होनी जरूरी होती है।
गिरावट के बाद में एक पॉजिटिव कैंडल का आना और उसके बाद में सर्टेन इंडिकेटर्स का पॉजिटिव इंडिकेशन देना ही आ, किसी पुल बैक को रिवर्सल में कन्वर्ट करा सकता है या फिर वहां से कोई नया पुल बैक के सिग्नल दे सकता है। तो इसके हिसाब से अगर हम लोग देखें तो ये एक नेगेटिव कैंडल है और बहुत सॉलिड नेगेटिव कैंडल है, क्योंकि लॉन्ग बॉडी कैंडल है और वो भी रेड साइन के साथ में। तो यहां पर इसलिए थोड़ा सा कन्विक्शन आ रहा है कि हो सकता है ये जो लेवल्स हैं 3385 के, ये एक रेजिस्टेंस पोज ना कर दें ऊपर की तरफ निकलते वक्त। तो इसी को हमें वॉचफुल रखना है कि ये लेवल्स निकलेंगे तभी हमें जाकर शॉर्ट टर्म में कोई नया एक्शन बनाना होगा TCS के स्टॉक में। तो I hope ये जो सटल बातें मैं आपको यहां पर बता रहा हूं ये डेफिनेटली आप समझ पा रहे होंगे, क्योंकि ये बहुत बारीकियां हैं प्राइस एक्शन की। अगर आप प्राइस एक्शन ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो कैंडल्स के ऊपर ध्यान देते हुए ही आपको कोई पोजीशंस बनानी होती हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में देखिए इतना ही। I hope ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हुए होंगे। कोई भी डाउट रहे तो आप मुझसे डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर ट्विटर पे सवाल पूछ सकते हैं। मैं आप लोगों को रिप्लाई करने की पूरी पूरी करूंगा कोशिश। एंड uh, मिलूंगा बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye bye.